नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जो HAS का एग्ज़ाम 2020 में होने वाला है उसके लेकर जो है नोटिफिकेशन जारी किया है कि सत्ताईस पदों के लिए जो है अड़तालीस हज़ार प्लस लोगों ने जो है वो इसका फॉर्म भरा है, जिसमें मेघालय, नागालैंड, गोवा, मिजोरम, अंडमान निकोबार आदि राज्यों से भी आवेदन जो है वो आए हैं। तो इसके एग्ज़ाम को लेकर जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो क्या नोटिफिकेशन आई है इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं कि बाहरी राज्यों के आवेदकों की बॉर्डर और चंडीगढ़ में होगी HAS परीक्षा। तो दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम ही होगा कि कोरोना के कारण जो है वो परीक्षाएं करवाने में जो है काफ़ी दिक्कत आ रही है। तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने ये फैसला लिया है कि बाहरी राज्यों के आवेदकों की बॉर्डर और चंडीगढ़ में जो है वो HAS की परीक्षा होने वाली है। तो हिमाचल प्रदेश प्रशासनिक सेवा HAS की परीक्षा के लिए आवेदन करने वाले बाहरी राज्यों के करीब पाँच हज़ार आवेदकों की परीक्षा प्रदेश के बॉर्डर एरिया सहित चंडीगढ़ में ली जाएगी। कोरोना संकट को देखते हुए लोक सेवा आयोग ने यह फैसला लिया है। प्रदेश के बॉर्डर एरिया में परीक्षा केंद्र बनाने का काम शुरू हो गया है। जल्द ही केंद्रों की सूची जारी कर दी जाएगी। HAS के सत्ताईस पदों के लिए जो है अड़तालीस हज़ार से ज़्यादा युवाओं ने जो है वो आवेदन किया है। तो सत्ताईस पदों के लिए जो है अड़तालीस हज़ार से ज़्यादा युवाओं ने जो है वो आवेदन किया है, जिसमें पाँच हज़ार प्लस जो है वो बाहरी राज्यों के हैं। इनमें तिरतालीस हज़ार दो सौ बानवे आवेदक प्रदेश के विभिन्न जिलों से हैं और पाँच हज़ार चौरासी आवेदक जो है बाहरी राज्यों से हैं। बाहरी राज्यों के करीब दो हज़ार आवेदकों ने प्रदेश से बाहर परीक्षाएं करवाने की जो है वो मांग की है। आयोग ने कोरोना संकट को देखते हुए ऐसे आवेदकों के लिए प्रदेश की बॉर्डर एरिया और चंडीगढ़ में परीक्षा आयोजित करवाने का जो है फैसला लिया। उन्होंने बताया कि अंडमान और निकोबार, गोवा, मणिपुर मणिपुर, मेघालय, नागालैंड और त्रिपुरा से एक एक आवेदक भी आए हैं। उन्होंने बताया कि HAS की परीक्षा के लिए जिस दिन आवेदन किया गया है उसी दिन तक आवेदक की आयु सीमा को देखा जाएगा। परीक्षा टलने के चलते आयु सीमा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। आयोग के अध्यक्ष ने बताया कि वीरवार को कई स्थगित परीक्षाओं की संभावित तारीखें घोषित कर दी गई हैं। बाईस श्रेणियों की अन्य परीक्षाओं को लेकर एक सप्ताह के भीतर शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि सत्ताईस जुलाई को विभिन्न पांच पदों के लिए इंटरव्यू लिए जाएंगे। इन पदों के लिए प्रदेश के ही लोग चयनित हुए हैं। तो इस प्रकार देख सकते हैं दोस्तों, HAS की परीक्षा के लिए जो है सत्ताईस पदों के लिए अड़तालीस हज़ार प्लस आवेदकों ने जो है वो आवेदन किया है, जिसमें हिमाचल ही नहीं बल्कि और स्टेट के भी पाँच हज़ार लोग जो हैं शामिल हैं। तो दोस्तों ये थी अभी की आज की ताज़ा खबर। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उन तक ये वीडियो पहुंच सके। और अभी तक आपने Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।